आइए हम लोग अब सेट दो देखते हैं, history class 10 भारत में राष्ट्रवाद। इसके पहले हम लोगों का सेट वन जो है आ चुका है। यदि आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप उसको भी देखिए, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को जो है शामिल किया गया है। आइए सेट दो का पहला प्रश्न हम लोग देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न है, नील की खेती के लिए तीन कठिया प्रणाली बिहार के किस जिले में लागू थी? पटना, दरभंगा, पूर्णिया या चंपारण? देखिएगा इसका जो आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिए, चंपारण आंदोलन कब हुआ था? 1916, 1917, 1918 या 1919? इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, 1917। नेक्स्ट देखिए, चंपारण आंदोलन किसके नेतृत्व में सफल हुआ? नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी या श्री कृष्ण सिंह? देखिए इसका जो आंसर होगा महात्मा गांधी होगा, सी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिए, कांग्रेस लखनऊ अधिवेशन कब हुआ? 1916, 1917, 1920, 1923। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, 1916। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन जो है 1916 में हुआ था और इसी अधिवेशन में चंपारण के राजकुमार शुक्ल ने जो है चंपारण के समस्या को गांधी जी के सामने बताए थे, मुद्दा उठाए थे और उनको आने के जो है चंपारण आग्रह किए थे और उनके कहने पर महात्मा गांधी चंपारण आए थे। नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन बोल रहा है, चंपारण के किसान समस्या के बारे में गांधी जी को सबसे पहले कौन बताया तथा उनसे यहाँ आने का आग्रह किया? देखिएगा ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, श्री कृष्ण सिंह, राजकुमार शुक्ल या इनमें से कोई नहीं। जस्ट आपको बताए हैं। इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, राजकुमार शुक्ल। नेक्स्ट देखेंगे, खेरा आंदोलन, खेरा आंदोलन कब हुआ? 1916, 1917, 1918 या 1919? देखिएगा खेरा आंदोलन जो है गुजरात के सूरत ज़िले में हुआ था और यह जो है कब हुआ था बताइए।
यह जो है 1918 में हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे, खेड़ा आंदोलन किसके नेतृत्व में सफल हुआ? सरदार पटेल, महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद या इनमें सभी? देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही है, महात्मा गांधी। नेक्स्ट देखिए, किस आंदोलन की सफलता के बाद वल्लभ भाई पटेल के नाम में सरदार शब्द जुड़ गया? चंपारण आंदोलन, खोर आंदोलन, खेड़ा आंदोलन या बारदोली सत्याग्रह? देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, बारदोली सत्याग्रह। नेक्स्ट देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ? देखिएगा ऑप्शन है ग्यारह अप्रैल 1936, 12 मार्च 1946, 31 मई 1931 या इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, ग्यारह अप्रैल 1936। नेक्स्ट देखेंगे, बिहटा तथा सोनपुर में किसान सभा की स्थापना किसने की? राजेंद्र प्रसाद, श्री कृष्ण सिंह, स्वामी सहजानंद सरस्वती या जयप्रकाश नारायण? इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, स्वामी सहजानंद सरस्वती। नेक्स्ट देखेंगे, बकास्त आंदोलन का आरंभ कहाँ से हुआ था? उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा या कलकत्ता? देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, बिहार। नेक्स्ट देखिए, मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? कानपुर, केरल का मालाबार तट, अहमदाबाद या उड़ीसा? देखिए इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, केरल का मालाबार तट। नेक्स्ट देखिएगा, खोर विद्रोह कहाँ हुआ था? उड़ीसा, गोवा, गुजरात या मुंबई? देखिए खोर विद्रोह जो है उड़ीसा में हुआ था। नेक्स्ट देखेंगे, जालियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ? 6 अप्रैल 1919, 9 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919 या 5 अप्रैल 1919? देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, 13 अप्रैल 1919। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ? 1930 दांडी, 1920 भुज, 1930 अहमदाबाद, 1920 सूरत।
देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, 1930 दांडी। नेक्स्ट देखिए, रामपा विद्रोह कब हुआ था? 1919, 1918, 1917 या 1916? देखिएगा रामपा विद्रोह जो है 1916 में हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो गया डी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ? 1920 जर्मनी, 1920 अरब, 1920 फ्रांस, 1920 तुर्की। देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1920 तुर्की। ये जो है 1920 में जो तुर्की के समर्थन में भारत में खिलाफत आंदोलन हुआ था, जिसको महात्मा गांधी का समर्थन प्राप्त था। नेक्स्ट देखिएगा, अमेरिका के संसद को क्या कहा जाता है? डाइट, पार्लियामेंट, जातीय संसद या कांग्रेस। देखिएगा अमेरिका के संसद को कांग्रेस कहा जाता है। डी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखेंगे, किसने स्वराज पार्टी की स्थापना की? चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू या दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा दोनों, मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की। नेक्स्ट देखिएगा, गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? 5 मार्च 1920, 5 मार्च 1931 या 5 मार्च 1932, 8 मार्च 1931। चलिए सोचिए, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, 5 मार्च 1931। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस एक्ट को कोई वकील नहीं, कोई दलील नहीं, कोई अपील नहीं वाला कानून कहा जाता है? Rowlatt act, vernacular act, Poona act या इनमें से कोई नहीं। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा रौलट एक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दांडी यात्रा कर गांधी जी ने कौन सा कानून भंग किया? कपड़ा कानून, नमक कानून, रौलट कानून या इनमें कोई नहीं। देखिएगा दांडी यात्रा कर गांधी जी ने नमक कानून को तोड़ा था। बी नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिए, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में और कब पारित हुआ? लाहौर 1929, कराची 1931, बेलगांव 1937, कलकत्ता 1933। सोचिए, इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, लाहौर उन्नीस सौ उनतीस। नेक्स्ट देखिए, किस देश के शासक को खलीफा कहा जाता था? मिस्र, इजराइल, तुर्की या ईरान? इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर ऑप्शन सही है, तुर्की। तुर्की के समर्थन में ही भारत में खिलाफत आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय संघ यानी आरएसएस की स्थापना कब और किसने की? 1923 गांधी जी, 1925 के बी हेडगेवार, उन्नीस सौ चौंतीस जयप्रकाश नारायण, उन्नीस सौ उनचालीस सुभाष चंद्र बोस। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है। 1925 में डॉक्टर के बी हेडगेवार, केशव बलिराम हेडगेवार ने आरएसएस की स्थापना किए थे। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जयप्रकाश नारायण, सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। देखिएगा इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, व्योमेश चंद्र बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खोर विद्रोह कब हुआ था? उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ सोलह या उन्नीस सौ सत्रह। देखिएगा खोर विद्रोह जो है गुजरात में हुआ था कब? गुजरात में नहीं, उड़ीसा में हुआ था। गुजरात खोर विद्रोह उड़ीसा में हुआ था कब? उन्नीस सौ चौदह में। ए नंबर ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिएगा, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है अठारह सौ अड़तालीस, अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ पचासी या उन्नीस सौ बीस। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर ऑप्शन सही है, उन्नीस सौ बीस। नेक्स्ट देखिए, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब और कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठाईस बिहटा, उन्नीस सौ छत्तीस लखनऊ, उन्नीस सौ सैंतीस पटना, उन्नीस सौ अड़तीस कलकत्ता। सोचिए। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर ऑप्शन सही है, उन्नीस सौ छत्तीस लखनऊ। नेक्स्ट देखिएगा, चौरी चौरा हत्याकांड कब घटित हुआ? पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस, पाँच फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस, छः फरवरी उन्नीस सौ बाईस या छः फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस। चलिए इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर ऑप्शन सही है, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चौरा चौरी जो है हत्याकांड हुआ था, जिसमें बाईस पुलिसकर्मी जो है मर गए थे। ठीक है, तो इस तरह हम लोग इसको देख गए। अब इसके आगे जो है सेट थ्री आएगा, जिसको आप लोग जो है हर हाल में देखिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग अब अगले न्यू वीडियो में।